आगामी Vidhansabha chunav में आप किस दावेदार का सपोर्ट करते हैं?
हम तो कांग्रेस को करेंगे।
बीजेपी को।
कांग्रेस के समर्थन।
भाजपा का।
अशोक गहलोत।
भारतीय जनता पार्टी।
जितेंद्र श्रीमाली।
जितेंद्र श्रीमाली।
कांग्रेस।
कालीचरण सराफ।
चंद्र श्रीमाली।
बीजेपी के।
कांग्रेस को।
जितेंद्र श्रीमाली।
बीजेपी।
बीजेपी।
बीजेपी के साथ ही हम।
जितेंद्र श्रीमाली।
जितेंद्र श्रीमाली है।
पवन गोयल का सपोर्ट करते हैं।
बीजेपी।
पवन गोयल जी का सपोर्ट करेंगे।
जितेंद्र जी श्रीमाली।
पवन गोयल।
जितेंद्र जी श्रीमाली।
पवन गोयल का।
सर कांग्रेस पार्टी का। बीजेपी का।
यहाँ की प्रमुख तीन बड़ी समस्याएं क्या हैं?
सबसे बड़ी समस्या एक तो यातायात की है यहाँ पे, दूसरा सफाई की है,
पेयजल की समस्या है, अपराधों को कम करवाना,
सड़कों की है थोड़ी बहुत और पानी की निकासी की है।
रोड पे पानी भरा रहता है बरसातों में एक तो, और सफाई थोड़ी सही ढंग से नहीं होती है।
ट्रैफिक, अतिक्रमण और फाटक।
पानी, रोड, सड़कें वगैरह, गंदगी वगैरह होती है रोडों पे, बस यही।
लाइन कचरा, ट्रैफिक,
जगह कचरा
पानी की, बिजली की, और ये सड़कें टूटी फूटी हुई है, बेरोजगारी ज्यादा है, क्राइम ज्यादा हो रहा है।
सड़कें खराब है,
श्रम नहीं है यहाँ पे, कैमरों की थोड़ी सुविधा हो जाए, सफाई।
पानी की है
भयंकर समस्या है, पानी का प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है यहाँ।
रोड की, पानी की।
एक तो प्रमुख समस्या थोड़ा सा ट्रैफिक का,
अपराधों को कम करवाना,
सड़कों की है थोड़ी बहुत।
की प्रमुख तीन बड़ी समस्या। यहाँ की प्रमुख तीन बड़ी समस्याएं क्या हैं?
सबसे बड़ी समस्या एक तो यातायात की है यहाँ पे, दूसरा सफाई की है,
पेयजल की समस्या है, अपराधों को कम करवाना,
सड़कों की है थोड़ी बहुत और पानी की निकासी की है।
रोड पे पानी भरा रहता है बरसातों में एक तो, और सफाई थोड़ी सही ढंग से नहीं होती है।
ट्रैफिक, अतिक्रमण और फाटक।
पानी, रोड, सड़कें वगैरह, गंदगी वगैरह होती है रोडों पे, बस यही।
लाइन कचरा, ट्रैफिक,
जगह कचरा
पानी की, बिजली की, और ये सड़कें टूटी फूटी हुई है, बेरोजगारी ज्यादा है, क्राइम ज्यादा हो रहा है।
सड़कें खराब है,
श्रम नहीं है यहाँ पे, कैमरों की थोड़ी सुविधा हो जाए, सफाई।
पानी की है
भयंकर समस्या है, पानी का प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है यहाँ।
रोड की, पानी की।
एक तो प्रमुख समस्या थोड़ा सा ट्रैफिक का है, थोड़ा सा रोड साइड जो है थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, और थोड़ा मतलब सफाई वगैरह को लेकर जो थोड़े से प्रॉब्लम्स रहती हैं।
यहाँ पे ट्रैफिक जाम रहता है और साफ़ सफाई के।
तो रोड बनवाने और लाइट की समस्या है,
पानी की है,
पानी की है, सफाई की और लाइट लाइट।
नमस्कार, आज हमारे नए कार्यक्रम दावेदारों की आवाज़ जनता तक में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे साथ है विधान मालवीय नगर विधानसभा से जितेंद्र श्रीमाली जी। जितेंद्र श्रीमाली जी, आज हमसे आप कुछ क्वेश्चंस करना चाहेंगे। आप अपनी पार्टी से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं, अगर आपको टिकट मिल भी जाता है तो हम आने वाले पाँच साल बाद उस विधानसभा को कैसा देखेंगे?
देखिए, मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां पर भारतीय जनता पार्टी की संगठनात्मक पकड़ बहुत ज़्यादा है। लोग हर घर के अंदर, मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र में हर घर से एक ना एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हमको मिल जाए मिल जाएगा और पूरी तरह से संगठनात्मक विधानसभा क्षेत्र है जहां हमेशा भारतीय जनता पार्टी ही चुनाव जीतती आई है। पर साथ साथ ही इसके अंदर ये भी है कि यहाँ पर विधानसभा क्षेत्र के अंदर अभी जो पाँच साल का जो समय निकला कांग्रेस सरकार का, इस कांग्रेस सरकार के शासनकाल के अंदर एक तो सड़कें बिल्कुल नहीं बनी, पूरे क्षेत्र के अंदर जो भी थोड़ा बहुत काम हुआ वो विधायक कोष से जो विकास का काम होना चाहिए था हुआ, परंतु राज्य सरकार के द्वारा किसी प्रकार का वहाँ पर विकास का कार्य नहीं हो पाया। इसके अलावा वहाँ पर अंडरपास जो ट्रेन का जो है अंडरपास का है, वहाँ पर हमारे गांधीनगर रेलवे स्टेशन है, वहाँ पर हमने केंद्र सरकार के माध्यम से बहुत डेवलपमेंट कराया। और अभी हमने जो दो जगह से जाने का रास्ता था उसको एक जगह से ही उसकी एंट्री होकर के और उसको बड़े विकसित गांधीनगर रेलवे स्टेशन को करने का हमने वो किया है। और पूरे क्षेत्र के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। अभी पिछले काफ़ी दिनों में हमने देखा है कि अनेक अनेक जो दुकानें थी, मकान थे, वहाँ पर चोरियों की घटना बहुत ज़्यादा हुई है। और इसके साथ साथ यहाँ पर जो ट्रैफिक की व्यवस्था है, ट्रैफिक के मामले के अंदर यहाँ पर बहुत स्थिति ख़राब है। और कुछ जो और स्पॉट्स है जहाँ पर ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है, वहाँ भी बहुत सारे विकास के कामों की ज़रूरत है। इन सब चीज़ों को लेकर के हम हम चुनाव के मैदान के अंदर हैं।
आपके अनुसार आपके विधानसभा क्षेत्र में ऐसे तीन अहम मुद्दे क्या हैं जिनको लेकर आप चुनाव लड़ेंगे?
देखिए, लॉ एंड ऑर्डर का जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है। दूसरा एक जो बहुत समय बाद में भी अभी दो साल तक इन्होंने कैंप चलाया, प्रशासन शहरों के संग अभियान चलाया, पर उसके बावजूद भी केवल कुछ जो चुनिंदा लोग थे, एक वर्ग विशेष के लोग थे या कांग्रेस से जुड़े हुए जो लोग थे या जिन्होंने पैसा खिलाया, ऐसे लोगों को ही जेडीए, निगम और इनको पट्टे दिए गए हैं। बहुत बड़ी संख्या के अंदर अभी तक लोगों को पट्टे नहीं मिले हैं। कच्ची बस्तियों की समस्या है, अंडरपास की समस्या है, सड़कों की समस्या है, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या है। इन्हीं बातों को लेकर के हम चुनाव मैदान में हैं।
जो और दावेदारी कर रहे हैं इस विधानसभा क्षेत्र से, उनमें आप अपने आप को अलग कैसे देखते हैं कि मतलब जो भी विधानसभा में जो भी दावेदारी कर रहे हैं कि उनसे अलग आप कैसे हैं हटके?
देखिए, मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र मेरा बहुत पुराना क्षेत्र है, क्योंकि यहाँ राजस्थान विश्वविद्यालय में चुनाव लड़ा मैं और यहीं पर ही मेरे सारा मैंने अपना वो सिस्टम चलाया और यहीं मैं मेरा क्षेत्र मकान जो है वो भी इसी विधानसभा क्षेत्र के अंदर है, यहीं पर मैं बरसों से रह रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पर होने वाले प्रत्येक आंदोलन, जो जन आंदोलन जितने भी चले, हमने पानी की समस्या को लेकर हमने बहुत बड़ा भी आंदोलन किया था, यहाँ पर लोगों के घरों में पानी नहीं पहुँच रहा था। ऐसे जितने मुद्दे चले उन सब के अंदर मेरा जुड़ाव रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि राजस्थान विश्वविद्यालय छात्र संघ अध्यक्ष रहने के दौरान जिन लोगों, जो लोग हमारे साथ विश्वविद्यालय के अंदर थे, उस समय वो एक वोट थे, आज वो पांच वोट हो गए। जो उस जमाने में राजस्थान विश्वविद्यालय में पढ़ने वाले लोग थे वो पांच पांच वोट हो गए एक एक व्यक्ति। तो इस प्रकार से मेरा बहुत बड़ा सर्किल मालवीय नगर विधानसभा क्षेत्र के अंदर है।
अभी तक जो मतलब कार्यकाल रहा जिन एमएलए साहब का, तो उन्होंने ऐसे क्या आपकी विधानसभा में तीन उत्तम कार्य कराए हैं, मतलब सबसे अच्छे तीन उत्तम कार्य क्या हुए हैं?
देखिए, वो हमारे जो विधायक साहब हैं वो लगातार यहाँ पर जीतते आए हैं और यहाँ पर अनेक उन्होंने काम कराए हैं। और भारतीय जनता पार्टी का कोई भी व्यक्ति हो, जो व्यक्ति चुनाव जीत के आता है वो अपने अपने क्षेत्र के अंदर दूसरे दलों के जो व्यक्ति होते हैं उनसे ज़्यादा बेहतर काम करते हैं।
और आप भी कई सालों से संघर्ष कर रहे हैं, काम करा रहे हैं, तो आपने भी ऐसे क्या तीन काम महत्वपूर्ण किए हैं अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए?
देखिए, सबसे पहले बात तो बता दूं कि इस विधानसभा क्षेत्र में वार्ड नंबर 150 में मैं पार्षद अभी हूं वर्तमान में, और यह इस प्रकार का वार्ड था कि जो जयपुर का सबसे बड़ा वार्ड माना जाता है और जयपुर का हार्ट इस मेरे इस क्षेत्र के अंदर है। जयपुर का सबसे क्षेत्रफल की दृष्टि से भी सबसे बड़ा वार्ड है। आप ये देखिए कि करीब तीन चार किलोमीटर के एरिया के अंदर फैला हुआ वार्ड है ये। महिला चिकित्सालय सांगानेर गेट से लेकर के और अजमेरी गेट, न्यू गेट, पांच बत्ती होते हुए भगवान दास रोड और फिर भगवान दास रोड से रामबाग सर्किल और फिर दुर्लभ जी अस्पताल होकर के बापू नगर होकर के गांधी सर्किल होकर के फिर जेलन मार्ग होते हुए फिर एमडी रोड तक का मेरा क्षेत्र है। और इतना बड़ा क्षेत्र के बीच में मैंने जेडीए से और नगर निगम, क्योंकि नगर निगम बोर्ड तो बीजेपी का है, परंतु लगातार इस सरकार ने बोर्ड को डिस्टर्ब करने की कोशिश करी, बोर्ड में के विकास के कामों में रुकावट डालने की कोशिश करी, पर फिर भी वहाँ लड़ाई झगड़ा करके, लड़ झगड़ करके, दबाव बना करके हमने जेडीए और नगर निगम के माध्यम से मेरे क्षेत्र में काम कराया। सबसे बड़ा काम जो हमने कराया है, एक तो मेरे क्षेत्र के अनेक जगहों पर हम जहाँ पर बहुत ज़्यादा टूट फूट थी फुटपाथ की, उन फुटपाथ पर हमने टाइलें लगवाने का काम किया है। इसके अलावा हमने जो जयपुर का सबसे बड़ा टूरिस्ट प्लेस आता हमारा ये सेंट्रल पार्क ये और स्टेचू सर्किल, इस वाले रोड के ऊपर जेडीए पर दबाव डाल करके हमने पूरे में कोटा स्टोन, पूरे सी स्कीम वाले क्षेत्र के अंदर कोटा स्टोन लगाए हैं। और कोटा स्टोन के साथ में जो पानी की जो निकासी के लिए जो पानी का सिस्टम था, उस पानी की निकासी का पूरा सिस्टम को मैंने अभी मैनेज करवा करके पूरा पानी निकल जाए उसकी व्यवस्था वो करी है। और तीसरा साथ साथ जो छोटी छोटी ऐसी सड़कें थी जो 20 फुट की थी, 15 फुट की थी, जहां पर अभी तक सड़कें बनी नहीं थी और बनी थी तो 15-15 20-20 साल पुरानी सड़कें थी, उन जगहों पर सीमेंट की सड़कें और डामर की सड़क से इस प्रकार से निर्माण करवाए हैं।
जैसे आप दावेदारी कर रहे हैं, जैसे टिकट तो एक, एक जने को मिलनी है, किसी को भी मिलनी है, लेकिन अगर आपको टिकट नहीं दी जाती तो आप क्या निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे या किसी और पार्टी से लड़ने का?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के अंदर मेरा पूरा जीवन निकला है और भारतीय जनता पार्टी के अंदर ही मेरे प्राण निकलेंगे। भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर के कभी भी चुनाव क्षेत्र के अंदर जाने की मेरी कभी इच्छा नहीं रही है, चाहे मेरे को टिकट दे और चाहे नहीं दे। हम तो संगठन के लिए काम करते हैं, कमल के फूल के लिए काम करते हैं।
एक हमारा रैपिड राउंड है, मैं एक वर्ड बोलूंगा, उसका आंसर देना है आपको। विकास,
सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, नरेंद्र मोदी जी ने नारा दिया है और उसके आधार पर हम अपना कार्य कर रहे हैं।
नरेंद्र मोदी,
धारा 370 हटाने के लिए जिस व्यक्ति को याद किया जाएगा सदैव और सदैव, वो है नरेंद्र मोदी।
किसान,
किसानों की आय को दुगना करने के लिए नरेंद्र मोदी जी ने जो कार्य किया है वो उसके लिए किसान हमेशा और हमेशा नरेंद्र मोदी जी के प्रति अपना आभार व्यक्त करेंगे।
भारत,
इस देश में, विश्व के अंदर इस देश का जो नाम करने का काम किया है, जब यूक्रेन और रूस का युद्ध चल रहा था, जिसके हाथ के अंदर भारत का तिरंगा झंडा था, उसको किसी भी देश ने हाथ लगाने की जरूरत नहीं समझी, मतलब उसको उसके उससे डर गए और डर करके उनको सारे वहाँ के जो नागरिक थे जिनके हाथ में तिरंगा झंडा था उनको निकालने का एक ये देश की महानता का प्रतीक उभर के आया है।
सीएम अशोक गहलोत,
देखिए, लॉ एंड ऑर्डर के लिए और यहाँ पर इस राजस्थान जो कि शांत प्रदेश माना जाता था उसको रेगिस्तान बनाने के लिए एक अगर किसी की भागीदारिता है तो वो इस अशोक गहलोत साहब की है।
राजस्थान का सबसे बड़ा मुद्दा,
सबसे बड़ा मुद्दा है लॉ एंड ऑर्डर और दूसरा है यहाँ पर महिलाओं और दलितों के साथ में होने वाला अत्याचार।
राहुल गांधी,
देखिए, जनता के सामने झूठ परोस के मोहब्बत की दुकान के नाम से नफरत बेचने का अगर कोई काम कर रहा है इस देश के अंदर तो वो राहुल गांधी है।
वोटर, वोटर,
वोटर, वोटर इस देश का वोटर इतना परिपक्व हो गया है कि चाहे अशोक गहलोत साहब कितनी भी रेवड़ियां बांट करके उनके वोटों को लुभाने की कोशिश करे, पर अपना वोट जो है वो इस देश और विकास के नाम पर पड़ेगा।
ये खास बातचीत में जितेंद्र श्रीमाली जी से जो हुई खास बातचीत, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद जितेंद्र जी आपको।